नमस्कार, वेलकंटू रादिलादे प्रडक्शन, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि दर्जी के द्वारा कपड़ा काटते समय चौक का निशान रह जाए या दूसरे कपड़े का कलर आपके सफिद कपड़े पर लग जाए तो उसे कैसे साफ करें सबसे पहले एक टब में इतना सर्फ डालें, थोड़ा था टिपॉन केमिकल मिलाएं, अब इसमें इतना पानी डालें कि कपड़ा अच्छे से डूब जाए आप देख सकते हैं इस पैंट पर नीला रंग लगा हुआ है, कस्मर ने हमें चौक का निशान बोला था लेकिन ये हमें चौक का निशान तो नहीं लग रहा है, ये किसी कपड़े का रंग लगा हुआ है, पर तरीका साफ करने का दोनों का सेम है इसे टिपॉन सल्यूशन में अच्छे से डुबा दे और 5-7 मिन तक ऐसे ही छोड़ दे अब पैंट को बहार निकाल कर उस पर हलका व्रश करें अब दाग को साफ करने के लिए हम हाइपो कैमिकल यूज़ कर रहे हैं इसी तरह थोड़ा थोड़ा हाथ में लेके जहां दाग है अच्छे से मल ले इस पर ये खाने का दाग भी लगा हुआ है इसे मिटाने के लिए पहले पानी छिड़के और नैनो नाम का कैमिकल लगाएं अब कपड़ा फोल्ड करके हम इसे इस कैन में डाल रहे हैं इसमें पानी डालेंगे और कपड़े को 20 मिनट तक हम पानी में छोड़ देंगे अब कपड़े को बाहर निकालके इसी तरह फोल्ड करेंगे और मशीन में स्पिन करेंगे आप देख सकते हैं नीला दाग एकदम गायब हो गया है और खाने का पीला दाग भी साफ हो गया है तो हम आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा हम आगे भी ऐसे यूसफुल वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि हमारे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और अपने सजेशन या फीडबैक नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें धन्यवाद